ना बुझ खास लगा रहे हैं ठीक है नॉट सो गुट नॉट सो बैड और एक बाद और देखने हैं कमी काम पर रहे हैं आखर क्यों नहीं मुझे इतना खाना है हेलो जी नमस्ते असलाम वालेखूं और सच्छी अकाल तो दोसो बात करते हैं जी आज की वीडियो की वीडियो इस प्रकार से कि आपका भाई आज आप सब के लिए बनाने जारे जी भाई फ्राइड चिकन जो खाने में बड़ा ही शांदार और बड़ा ही जबरत होता है तो चले स्टार करते हैं जी बनाना और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा तो चले दोस्तों स्टार करते हैं जी बनाना सबसे पहले चा करना जी आपको चिकन को मैरिनेट करने से पहले इन में आपको कट मारनें गहरे कट ठीक है अच्छे गहरे कट ताकि जो मस काली मिर्च करीब 1 जमच कश्मीरी लाल मिर्च करीब 1,5 जमच कसूरी मेथी वै करष्क हुई बै कुटे वी शाबूत लाल मिर्च अद्रक हो लसंग का पेश्ट करीब 1,5 tablespoon बेशन करीब 1,5 tablespoon और निम्बू का रस और जिनाब थोड़ा सा दहीव मिलाओं इन सबको इनका करले प्रोपर्ली तो करीब आपने इसको एक से डेट गंटे अब भाई अब साइड पे या फ्रीज में रख देना है तो दोस्तों बैट चिकन अपना होगा जो कि काफी जादा गर्म हो गया हुआ है अब करते हैं जी से अब फ्राइब द्यान रहें कि तेल काफी गर्म होना चाहि और सारे पीसे इखड़ा टालने की रिक्वार्मेंट नहीं है दीरे दीरे इसने फ्राइब कीजिएगा वरन एक चपक जाएंगे दोस्तों इसको हाइफ फ्लेम पर रखिएगा भी बल्कि एक साइड को पकने दीच अच्छी तरह से फिर जब वो पक जाए तो इसको पल्ट पकाना है जी फुल पे और इसको हमने लो फ्लेम कर देना ताकि जो अंदर का चच्छा बना खत्म हो जाएगा तो अब चेकर थे ही बढ़िया पल्टी साइड से हुआ है नहीं हुआ बिल्कुल हाँ यहां से भी हो गया हुआ है तो अब आरी आती जी इसको अब लो फ्लेम क पकाएंगे जब आपको लगे कि मास हड़ी छोड़ रहा है तो यह नहीं समझना कि आपका यह पकने को त्यार है अफी फिलाल अभी नहीं है तो भाई दोस्तों देखो यार हां देख रहे हो यह अपना जो चिकन है जी अब यह लो फ्लेम पे हमारा पक गया है बिल्कुल त बाड़ भी फ्राइब हो चुका है वह यह हमारा चो चिकन फ्राइब भी गाते हैं बनके त्यार हो गया हुआ जी तो लेकिन अभी एक छोटी सी कारवाई ओ रहती है बताता हूं आपको तो बाई यह दूसरी कारवाई है जी ठीक है फुरा था टेस्ट लाने के लिए मैं तो दोस्तों करीब 2-3 मिट मैंने पकाया जी इसको अब ठीक है अब कुछ नहीं करना चाकलों तो डाल दो इसके उपर भाई लो दोस्तों हो गया मारा फ्राइड चिकन दियार करते हैं टेस्ट बाई लो दोस्तों बनके त्यार हुआ जी अपना फ्राइड चिकन बढ़े द इस ट्राइ करते हैं दिखते हैं घया त्या rejoice यह व्मिद के कि टेस्ट बोधी ब्लास्ता आएगा अगर इनको देखो आप एक क्या बोल रहें जी एक सुंधर दिखरे नहीं है है मैं जूड़ी होई है अगर मैं अंडा घाता होता न बड़े लोग उस्ते अंडा क्यों नि खाता हो हुँ जब भी खाता हुँ तो एलर्जी हो जाती है हुआ यह बहुत ही बढ़िया बन सकती थी तो भई ले देखके साथ में यह घर की बनी चटनी बई यह है धनिया जाए मिर्च प्याज और दहेगी ठीक है और इप साथ बनाला जी गारलेक तो सबसे पहले क्या किया जाए सबसे पहले में कोर्स को बारे लिया जाहे पहले छोटे Kो उठाकर यहां पर लाया जाए है यह आप DR पीज तो इसके उप़र इन के उपर तो सबसे पहले क्या किया जाहे सबसे पहले तो बिंहा लगाए ठीक नहीं इसको यूँ ही खालिया जाए, यूँ हमको मसाला चाहिना बिए क्यासा बना हुआ हुआ हूं हुआ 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 कि इसना हाराम से सौफ्ट ली कड गया ये और दोबार दिखाता हूं कि अगर कि आप और वार भाई वार प्लंग वार बाई काजब किया टेस्ट है यार कि अगा वह दिखो यार इतना जूसी है नहीं इतना सॉफ्ट है यह देखो भाई जाबर जाबर तो भाई अब आती बारी जी अब हमको परखने हैं चीजे जो हमने साथ रख्यू ही हैं तो भाई सबसे पहले यह तब देखो लेगा अंदर तक यह हुआ है यह कैसे किया मुझे निमालूब भाई अलॉंग विद यह प्यास सबसे पहले जो मैंने फॉर्मला कपना है था कच्छे प्यास जिगापर यह बुनाववा प्यास जालने का देखते इससे क्या फर्पड़ने बाला है वाई कितना स्रेया तो भाई आज जाबर टू एक्स इतना क्लास है यार इतना क्लास प्यास को एक्वाइड करना ओर इस भुनिवा प्यास को लोना वैट ट्राइक कर लेना भाई कि कहने पर है प्लीज मेरे कहने पर बैइ मैं तो उसे ओहुड़ कहूंगा किसे ऐसाथ इस प्यास का साथ लगा लगा के कच्चे प्याज में और बुने वा प्याज में जमीन आसमान का फरक होता है जमीन आसमान का बुना प्याज पड़ी मिठा सुरता है और यह जो मुरगा बना हुए ना कौंसा यह फ्राइ मुरगा क्या टेस दे रही है हर एक मसाला जैसे में आज विल कहता हूं बढ़ पर्फेट रोल अदा कर रहा है खासकर जो मैंने कुटा वाज जीरा डाला था मैं चाहता तो पॉडर भी डाचाता था लेकिन मैंने ये पॉडर यूज नहीं किया मैं दिखा मैं दिखता हूं कि आज भाई कुटे वाजीरे से भग कर बड़ा मजाता खानेगा भाई एक और पीस हूं भाई सबसे पहले अपनी होममेड गरेलू चटनी है अब या इतना इफेक्टिव हुए है जूर कि मुलना ना कुछ खास लगाने मिरको ठीक है नौट सो गुट नौट सो बैड थोड़ा एक बार और दिखते हैं कम ही कहम पर है आखर क्यों नहीं मुझे तना खास टेस्ट आया इस चटनी के साथ में कि नहीं यार विद्कुल मजानी आ है भाई अब आर्याती है म्यूनीज की यह तो चटनी अंग्रेजों की है म्यूनीज ना भी बड़ा प्यार रसका म्यूनीज एक बार हो चखना पड़ेगा यह बार है यह थो ऑज़ गयर को चटनी काम की ने बन रही है क्या सकर है इसा तो खुद का जो टेस्ट अपना है वहीं बरबाद हो रहा है यह तो अगर ऐसी आप प्यासे साथ में यह तो ब्लस्त हैं ब्लस्त सच में खह़ा हूं चटनी थो ज़िए तो यार क्या करें फिर दुबारा चक्र एक बार यह तो बड़ा वकंदा फर्मला हो गया रही है म्यूनिस से तो फिर गरेलू चटनी बैटर लग रही मेरे को यह कुछ खास लगनी रही है अब शैजवां के साथ देखते हैं पर शैजवां लेकर करना क्या यार चूँगी और यह जो मेरा फ्राइड चिकन है यह बड़ा थीका यार क्योंकि हमें इसमें लाल मिर्च पी यूज की है ओ चिली फ्लेक्स भी यूज कियो हूं है काली मिर्च भी यूज की है तो यार यह का लगता नहीं मिरों कारा और ना यार को इसे 一 साथ को किसी भी चथ्णी की requirement नहीं यह कि खुद में एक चथ्णी इस के बनाए नक两ién कोटनी उसके उपर है यह बई कुभी खुद में चतनी है इंक जूरत नहीं को यह तो किसी काम की रही नहीं ही आजये क्या चक्कर हो गया जो मुझे लगता है कि हमें दही बाली चट्टी नहीं बना के ना इसमें नीबू एड़ करना चाहिए था शायद उससे अच्छा टेश आता है शायद दही ने से कुछ गडबर किये से साथ में तो भी दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको यह रेसेपी मेरी अच्छी लगेगी जो मैंने बनाया फ्राइड चिकन का अभी जूरू ट्राई करना बड़े चट्नियों ने डिसपोइंट किया कोच अ करनी है अगली बार को और चट्टी देख लेंगे तो दोस्तों अब आप देख लिए इतना ही विडिए नेक्स